इसे रांची झारखंड से संतोष विश्वकर्मा ने पूछा है, संत क्यों कहते हैं कि कोई अपना नहीं है? संतों ने चार पुरुषार्थ की बात की है: अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष। अर्थोपार्जन करना हमारे जीवन के लिए ज़रूरी है, तो पहला पुरुषार्थ है। धर्म क्या है? जो हमने अर्थोपार्जित किया, अर्थोपार्जन किया, तो उसमें कुछ हिस्सा हम परोपकार पर खर्च करें, धर्म पर खर्च करें। मान लो जितना का गुरु साहिबानों ने जैसे कहा कि दस प्रतिशत हमें परोपकार पर खर्च करना चाहिए, तो तन से, मन से, धन से हमें परोपकार करना चाहिए। तीसरा पुरुषार्थ है काम, अर्थात जो हमारी जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं हैं, आ, उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए आ, हम पुरुषार्थ करें। हमारा परिवार है, बच्चों को पढ़ाना है, लिखाना है, जो हमारे उत्तरदायित्व हैं जीवन के, उन उत्तरदायित्व को पूरा करना काम है। और फिर चौथा पुरुषार्थ है मोक्ष। और ये जो मोक्ष है, ये मोक्ष का क्या अर्थ है कि निष्काम हो जाना मोक्ष है। तीन पुरुषार्थ में तीसरा काम है, लेकिन काम में एक तत्व है कि दूसरे से अपेक्षा हमारी चलती रहती है। हमारी अपेक्षा चलती है कि दूसरे हमारे लिए क्या करें, हम दूसरे को अपने अनुसार चलाना चाहते हैं। निष्कामना का अर्थ है कि हम सबकी स्वतंत्रता का आदर करें, ये आग्रह नहीं हमारे मन में हो कि कोई हमारे अनुसार चले। तो ये जो निष्कामना है, यही मोक्ष का द्वार है। और जब तक अहंकार है तब तक कामना है। तो ऐसा भी कह सकते हो कि निरहंकारिता ये मोक्ष है, और निरहं अहंकार है तो कामना है। आज जब तक कामना है तब तक पुनर्जन्म है, क्योंकि ये कामना ही हमको अगले जन्म में खींच करके ले आती है। तो इसलिए निष्कामना मोक्ष है, निरहंकारिता मोक्ष है, क्योंकि ये सब अतृप्ति के कारण है। ये कामना क्यों है, विषय सुखों की चाह क्यों है? क्योंकि हम अतृप्त हैं और बाहर से हम इसको भरना चाहते हैं, बाहर से अपनी अतृप्ति को दूर करना चाहते हैं, वो कभी दूर होती नहीं। तो इसको ऐसा भी कह सकते हो कि आप आत्मतृप्त होना मोक्ष है। कि अब बाहर से हमें किसी सुख की तलाश नहीं है, बाहर से हमें किसी सुख की मांग नहीं है, हम अपनी आत्मा में ही तृप्त हैं। आत्मा हमारी निष्काम है और हम आत्मा में ही तृप्त हैं। तो अब मोक्ष के लिए जो संतों ने कहा है कि कोई अपना नहीं है, तो पहले मोक्ष को हम ठीक से समझ लें, फिर हम उस पर आएंगे कि कोई अपना नहीं है, ऐसा संत क्यों कहते हैं? क्योंकि मोक्ष में बाधा क्या है? बाधा है हमता और ममता, यही दो बाधा है। हमता क्या है? मैंपन, अहंकार। और ममता क्या है? मेरापन। ये कामना, जहाँ जहाँ हमारा मन जोड़ बनाता है, मेरा धन, मेरा परिवार, मेरा संबंध, तो मेरा मकान, तो जहाँ जहाँ ये मन जोड़ बनाता है, जहाँ मेरा आ गया वहाँ ममता है। तो ये हमता का अर्थ अहंकार है, और ये जो या यूँ कह सकते हो कि इसको मैंपन कह सकते हैं, इसको कर्ता का भाव, अर्थात हम जो करते हैं बस मैं ही करने वाला हूँ, जो भी कर्म है मैं कर रहा हूँ, ऐसा नहीं भाव कि इसमें कोई परमात्मा का योगदान है, किसी और का योगदान है, ये मेरा ही योगदान है, मैं ही करता हूँ, ये हमता है। और जैसा हमने बताया ममता का क्या अर्थ है? मेरापन, संबंधों में उलझाव। ऐसा अधिकतर लोग संबंधों में उलझे, कोई परिवार में उलझा है, कोई संबंधियों में उलझा है। इसलिए पलटू साहब कहते हैं हमता ममता को दूर करें। मोक्ष के लिए क्या क्या करना है, इस बात पर संत क्या कर रहे हैं वो मैं बता रहा हूँ कि हमता ममता को दूर करें, अहंकार को दूर करो, मेरापन को दूर करो। यही तो मूल जंजाल है जी, क्योंकि मोक्ष में वास्तव में यही बाधा है। ऐसे गुरु तेग बहादुर कहते हैं मान मोह को परिहरे। मान क्या है? अहंकार है। तो हम चाहे तुम सब जानते हो, लोग हमारा आदर करें, लोग हमारी प्रशंसा करें, लोग हमको मूल्य दें, तो ये मान जो है ये मैंपन है, अहंकार है। इसलिए कहते हैं कि मान को छोड़ो, मोह, मान मोह को परिहर। मोह क्या? ये मेरापन है। जो मेरे पास है, संपत्ति है, परिवार है, तो हम चाहते हैं कि कहीं हमसे दूर ना हो जाए, हमारी पकड़ बनी रहे, तो ये भी मोक्ष में बाधा है। तो मान और मोह, हमता और ममता मोक्ष में बाधा है। फिर क्या करो? गोविंद के गुण गावे। अब गोविंद का सुमिरन करो। कह नानक ऐसे कोई प्राणी जीवन मुक्त कहावे। कहते हैं नानक देव जी गुरु तेग बहादुर जी के माध्यम से इस प्रकार कोई व्यक्ति मोक्ष को प्राप्त कर सकता है और जीते जी प्राप्त कर सकता है। मोक्ष के लिए मरने का इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है। अब तुम्हारे मूल प्रश्न पर आते हैं कि संत क्यों कहते हैं कि कोई अपना नहीं है। तो संत क्यों कहते हैं? तो आओ कुछ संतों का ही उदाहरण उदाहरण देते हैं ताकि तुम समझ पाओगे कि ऐसा कहने का कारण क्या है। इसके लिए बिहार के दरिया साहब कहते हैं, कोठा महल अटारिया बहुत सुख बखाना रे। बड़े बड़े मकान तुमने बना लिए, कोठा बना लिया, महल बना लिया, और तुम अपने आप को सोचते हो कि सुख का हमने सारा इंतज़ाम कर लिया। <coughs> तो कहते हैं कि ज्यों आया त्यों जाएगा बिखिया लिपटाना रे। विषय रसों में इतना तुम्हारा रस है, विषयों में तुम लिपटे हुए हो, विषय सुखों में तुम उलझे हुए हो। लेकिन एक बात ठीक से समझ लो, तुम खाली हाथ आए थे और एक बात पक्की है कि खाली हाथ ही तुमको जाना है। हाथी घोड़ा महल खजाना सब गर्द समाना रे। पुराने ज़माने की उपमा है। तुम्हारे पास हाथी है, घोड़ा है, महल है, खजाना है, धन है, संपत्ति है, सब धूल में मिल जाने वाला है। और क्षण में प्रलय होत है पीछे पछताना रे। तुमको कुछ भी पता नहीं है कि कब प्रलय आ जाए, कब ये सब भूकंप आ जाए, कब आगजनी हो जाए, कब डाकू चोर आ जाए, कब नुकसान हो जाए, बिल्कुल तुमको पता नहीं है। और नहीं तो कोई आक्रमण कर दे दूसरा देश तुम्हारे ऊपर। कहते मात पिता सुत बंधवा सब कहत एक आना रे। विचित्र बात है, माता पिता पुत्र बंधु सब कहते ये मेरा अपना है, सब मेरा अपना है। लेकिन कब तक अपना है? मृत्यु तो सबको छीन लेती है। जब तक सभी स्वार्थ के संगी हैं, जब तक तुम्हारे दिन अच्छे हैं, सब कहेंगे कि ये मेरा अपना है। लेकिन जैसे तुम पर विपत्ति आती है, फिर देखो उस समय कितने लोग तुम्हारे अपने रह पाते हैं। कहे दरिया सतगुरु बिना जम हाथ बिकाना रे। सब अंत में जम के हाथों के शिकार हो जाते हैं, जम पकड़ करके ले जाता है। हाँ, जिनका सतगुरु है वो तुमको मोक्ष की कला, आत्मा की अमरता का ज्ञान देता है। तब तुम जानते हो कि शरीर नश्वर है, लेकिन मैं नश्वर नहीं हूँ, मेरा अस्तित्व मिटने वाला नहीं है। ऐसे भी कभी आंख बंद करो और देखो कि मृत्यु है, शरीर तो मरेगा, लेकिन क्या मैं, मेरी हस्ती हमेशा के लिए समाप्त कभी होगी? क्या मेरा अस्तित्व हमेशा के लिए समाप्त होगा? और तुम देखोगे कि नहीं, मेरा अस्तित्व हमेशा के लिए तो नहीं मिट सकता। इसलिए सारी धार्मिक परंपराओं ने मनुष्य की अमरता को स्वीकार किया है, चाहे किसी न किसी रूप में। दूलन दास कहते हैं, यह नैया डगमग नाम बिना। कहते हैं ये जीवन जो है एक नाव की तरह है और हमेशा ये नाव डगमगाती रहती है। क्यों? क्योंकि नाम तत्व का ज्ञान नहीं, ओंकार तत्व का ज्ञान नहीं। अगर ओंकार तत्व का ज्ञान नहीं है तो आत्मा का ज्ञान नहीं है। ओंकार तत्व का ज्ञान नहीं तो परमात्मा का ज्ञान नहीं है। ओंकार तत्व का ज्ञान नहीं मतलब गुरु से नाता तुम्हारा नहीं जुड़ा। तो नाव तो है लेकिन नाविक तो है नहीं, कोई दिशा का ज्ञान नहीं है कि जीवन किस दिशा में यात्रा करे। तो कहते हैं नैया डगमग नाम बिना अमझधार नहीं को अपना। और ये भवसागर है, ये संसार जो है ये भवसागर है और इस तरह से कहते हैं कि यहाँ पर ये मझधार नहीं कोई अपना, ये भवसागर के मध्य में जब पहुँच जाओगे तो वहाँ कोई अपना साथ देने वाला नहीं है। अदिहों शीश सतगुरु चरना, इसलिए अपना शीश सदगुरु के चरणों में अर्पित कर दो ताकि समय रहते ये आत्मा के सत्य को जानो, ब्रह्म के सत्य को जानो, अपनी शाश्वतता को जानो, अपनी बका को जानो। भीखा साहब इसके लिए कहते हैं, राम सो कर प्रीत रे मन, राम सो कर प्रीत। कहते हैं समय रहते ये विषय से प्रीत छोड़ करके राम से प्रीत करो, आत्मा से प्रीत करो, जो ब्रह्म का चरण कमल है, ब्रह्म से प्रीत करो। इसलिए कहते हैं राम सो कर प्रीत रे मन, राम सो कर प्रीत, राम बिना कोई काम ना आवे, अंत ढाहो जहाँ भीत। क्योंकि राम के बिना, गोविंद के बिना, आत्मा के बिना कोई बाहरी तत्व सहायक होने वाला नहीं है। जैसे कच्ची दीवार अंत में गिर जाती है, ऐसे ही एक दिन तुम्हारा शरीर गिर जाने वाला है। और बूझ विचार देख जियो अपनो, हर बिन को नहीं। इसलिए ठीक से समझो, सोचो, मनन करो और तुम देखोगे कि गोविंद के बिना कोई भी अपना परमानेंट हितैषी नहीं होता है। शंकराचार्य इसके लिए बड़े प्यारे अंदाज में कहते हैं, धन अर्जन में जब तक सक्षम तब तक तुम सबके हो प्रीतम। ये सूत्र समझ लो, यही सार है। जब तक तुम धन कमाने में सक्षम हो, जब तक रिटायरमेंट नहीं हुआ है तुम्हारा, तब तक समझ लो कि सब तुमको मान दे रहे हैं। लेकिन जैसे ही अब धन अर्जन में सक्षम नहीं हो, फिर देखो क्या तमाशा, रिटायर्ड लोगों की दुर्गति तुमने देखी होगी, परिवार वाले भी क्या दुर्गति करते हैं। धन अर्जन में जब तक सक्षम तब तक तुम सबके हो प्रियतम, जब वृद्ध हुए तो व्यर्थ हुए। घर में भी होता आदर कम। पत्नी भी कहती है कि आप क्या दिन भर बैठे रहते हो, कुछ देखो, कुछ कमाने की फिक्र करो। तो ये जब वृद्ध हुए तो, लेकिन सवाल है कि इसको आदमी समझता नहीं, और ऐसे ही समय बीत जाता है और तब तक बहुत ही देर हो जाती है। जब वृद्ध हुए तो व्यर्थ हुए, घर में भी होता आदर कम। अब सारी माया मोह तजो, गोविंद भजो गोविंद भजो। इसलिए ये माया का जाल फैला रखा है, संबंधों का जाल बिछा रखा है, इसको छोड़ो और गोविंद का स्मरण करो। उस तत्व को जान लो जिसको जानने के बाद बस सारी कामनाएं मिट जाती हैं, सारा अहंकार मिट जाता है और तुम गोविंद के प्रेम में जीते हो तो उसमें आनंद की घड़ी शुरू हो जाती है, प्रेम की घड़ी शुरू हो जाती है। नॉलेज।